24 में Suman Sharma का प्यार भरा नमस्कार। आज hariyali amavasya का दिन है और आज के दिन क्या छोटा सा उपाय आप कर सकते हैं जिससे कि आप लोगों की लाइफ ब्लेस्ड हो सकती है। आज का दिन पितरों के लिए माना गया है। अमावस्या पितरों का दिन होता है, जिस दिन हम पितरों को याद करते हैं, उनके लिए जल अर्पण करते हैं, उनकी ब्लेसिंग्स हमें मिलती हैं, राइट। तो पितृ हमारे एंजल्स होते हैं। ये मैंने अपने Universe connection के वीडियो में भी बताया है कि पितृ हमारे एंजल्स हैं, उन्हें ही हम एंजल्स मानते हैं और वही एंजल्स हैं, उन्हीं की ब्लेसिंग्स हमारे साथ आती है। जब हम प्रॉब्लम में फंस जाते हैं, कहीं कुछ ऐसा हादसा होने वाला होता है, तो बहुत बार ऐसा माना गया है, देखा गया है कि हमारे पितृ ही आके हमें बचा लेते हैं। तो हमारे लिए वही एंजल्स हैं और सबसे बड़े देवता भी, राइट। तो आज के दिन हम आ, कुछ ना कुछ तो ज़रूर करेंगे रिचुअल। तो आज एक तो अभी शाम को, आज शाम को आप लोग ज़रूर से पीपल देवता में एक दिया जलाइए, एक सरसों के तेल का दिया बनाइए और या घी का दिया लेके जाइए, दोनों में से किसी चीज़ का दिया ले सकते हैं। और वो दिया ले जाकर के पीपल देवता के नीचे जलाएंगे, पीपल के पेड़ के नीचे। और फिर वहाँ पे आपको परिक्रमा करनी है, फेरी लगानी है। फेरी कितनी बार लगानी है? 108 फेरियाँ लगानी है आपको। ओके, अगर आपकी क्षमता नहीं हो पाती 108 फेरी लगाने की, तो फिर आप या तो कम से कम 11 फेरी तो आप डालो ही डालो, ठीक है। ग्यारह ग्यारह फेरी लगाने के बाद आप उन वहाँ पे खड़े होकर के प्रणाम करें। अपनी ज़िंदगी में जो भी परेशानियां हैं, दिक्कतें हैं, तकलीफ़ हैं, आप बोल सकते हैं, क्योंकि वो हमारे पितृ हैं, इष्ट देवता हैं, ईश्वर हैं वहाँ पे। तो हम उनको याद करते हुए अपनी सारी समस्याएं बोल सकते हैं। हम उन्हीं से तो बोलेंगे और किससे बोलेंगे, राइट। और बाकी तो उन्हें पता भी है, पर फिर भी आप Prarthana में अलग शक्ति होती है, Prarthana में बहुत शक्ति होती है। Prarthana करें, अपनी अपनी विनती करें। और इसके बाद आप आज सारे दिन कोशिश करिए कि कोई एक चीज़ छोड़ पाए। ओके, बहुत बहुत ज़रूरी होता है अमावस्या को अगर आप कोई भी एक चीज़ छोड़ दें, छोड़ दें मतलब ऐसा नहीं होता कि अब मैं ये कह रही हूँ कि आ, क्या छोड़ें, क्या हम छोड़ सकते हैं। तो सपोज़ अगर आप खाना खा रहे हो, अब तो अब, अब तक आप लोग ब्रेकफास्ट तो कर चुके होंगे, लेकिन फिर भी आप ऐसा सोच सकते हो कि हम आज शाम का जो खाना खाएंगे उसमें हम नमक नहीं खाएंगे, मीठा खाना खाएंगे कुछ। ओके, तो सिर्फ सिंपल सा यह उपाय कर लीजिए कि शाम को आज जो आप खाना खाओगे वो मीठा खाना खाना है आपको, और जो भी खाना आप शाम को बनाओगे मीठा, उसमें से आप कुछ भोग निकालोगे अपने पितरों के नाम से। पितरों के नाम से निकाल करके उसको एक थाली में, अगर हो सके तो खीर बनाइए, खीर सबसे अच्छा है, और पूड़ी बनाइए। खीर पूड़ी बना करके उसका भोग निकाल करके आप एक जगह दक्षिण की दिशा की तरफ रखेंगे। जो आपके घर का साउथ का कॉर्नर होगा ना, साउथ के कॉर्नर में आप उसको थाली को वहाँ पे रख के एक छोटा सा दिया वहाँ पे जलाइए अपने पितरों के नाम का। ये आप लोगों के घर में धन धान्य से, भंडार से भर देगा, घर में खुशियाँ बनी रहेंगी। जिनके घरों में कलेश चलते रहते हैं हमेशा, उनके घर से कलेश दूर होंगे। तो ये बहुत बहुत You know बहुत गुणकारी है और बहुत इफ़ेक्टिव भी है। आप लोग करना शुरू करिए। हर अमावस्या को नियम बनाइए कि हम शाम को एक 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 शाम हमारा जो होगा वो मीठा खाना होगा। मीठा मतलब बिना नमक के, नमक नहीं खाएंगे हम शाम को। और फिर शाम को आप कुछ खीर पूड़ी इस तरह का प्रसाद बना के पितरों के नाम से दक्षिण के दिशा में निकाल दीजिए, एक दिया जला के। बार बार रिपीट कर रही हूँ ताकि आप लोगों को प्रॉब्लम ना हो। जो लोग पीरियड्स में हैं वो कर सकते हैं, पीरियड्स में आप नहीं कर सकते। आपके अलावा घर का कोई दूसरा सदस्य वो खाना बना के और निकाल सकता है बहुत आसानी से। लेकिन हाँ, पीरियड्स में आप पीपल देवता में जल जला सक, ये दिया जला सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो आप नहीं कर पाएंगे आज के दिन, तो बस आप अपने घर में रह करके अपनी कोई मंत्रों का चैंटिंग भी नहीं कर सकते, सुन सकते हैं। ओके, कोई मंत्र आप सुन सकते हैं, आप चाहें तो लिख सकते हैं अपनी विश को 108 बार लिखिए। ओके, 108 बार अपनी विशेस को लिखना शुरू कीजिए, वो भी आप लोगों को हेल्प करेगा। कौन से कलर से लिखना है, रेड कलर या ब्लू कलर के पेन से, किस में, प्रेजेंट टेंस में लिखना है, पास्ट टेंस में लिखना है, आप प्रेजेंट टेंस में लिखिए, प्रेजेंट टेंस में लिखिए और अपने एंजल्स को याद करते हुए लिखिए, अपने पितृ देवताओं को याद करते हुए लिखिए, उनको धन्यवाद करते हुए लिखिए। उनका आशीर्वाद अगर आप पे है तो आपके लिए सब कुछ बहुत आसान हो जाएगा, ज़िंदगी खुशियों से भरी रहेगी। ठीक है, तो इतना काम कीजिए आज के दिन के लिए और बस इतना छोटा सा उपाय है, ये अच्छे से करिए और hariyali amavasya आप लोगों की ज़िंदगी में खुशियाँ लेके आए, आपके पितरों का आशीर्वाद आप पर सदा बना रहे। इसी के साथ विदा लेती हूँ, धन्यवाद।